नमस्कान लोगसबर चुनाव से जुड़ा कैपिटल टीवी का खाश शो 24 का रंड विपक्ष बेदम देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ परवीद लोगसबर चुनाव 2024 में पियम मोदी पूरी ताकत के साथ मैदान में है इसी कड़ी में पियम मोदी ने आज उत्राखंड और राजस्थान में चुनावी रैली की प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्राखंड के रुद्रपुर में कॉंग्रेस और राहुल गांदी को चम कालटाड़ा वई राजस्तान के कोट्पूतली में विजेशंकनाद कमदी Does साल में बहुत कुछ हुआ हुगा लेकिन घुछ से लेकर आश्ठ सीड़ शेरिंग पर ही टकड़ाता नजर आ रहा है इसके साथ चुनाप प्रचार गूरी Aur से बैक फूट पर हैं इदर के जिवाल के जेल जाने से विपक्ष की रणनीती धराशाई हो चुकी है तो क्या मोदी ने इंडी गड़ बंदन का बोरिया बिस्तर बांद दिया है इसी पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है कैपिटल टीवी के एडिटर इंचीफ डॉक्टर मैनिश कुमार और एग्जेक्यूटिव एडिटर राजीफ कुमार आप दोनों का स्वागत है धन्यवाद डॉक्टर साब मोदी जी की जो हुंकार है वो बहुत भारी पड़ रही है विपक्षपर देखिए प्रदान मंत्री से कुछ नहीं हो ये मोज मस्ती करने वाले लोग है इन से देश समाला नहीं जाएगा तो एक अटैक जो है विपक्षपर मोज मस्ती है और पता नहीं क्या क्या कर दिया लेकिन दूसरा मैसेज जो ज़्यादा इंपॉर्टन्ट है कि अब तक जो हमने काम किया है वो ट्रेलर है लेकिन जो उन्होंने काम किया वो तो देश जानी रही है आज उन्होंने उत्रा खट में अचीवो गरीब प्रपोजल जनता के सामने रखा और ये बताया कि एक घटिया लीडर और एक देश को आगी ले जाने वाले लीडर में क्या फरक होता है एक ही बात जो बाकी मोदी ने भी वही बात कही कि बिजली फ्री कर दूँगा बिजली का बिल जिरो होगा बाकी लोग भी कह रहें लेकिन वो कह रहें बिजली फ्री कर दूँगा लेकिन प्रदान मंत्री मोदी ने क्या कहा कि बिजली फ्री ही नहीं करूँगा बलकि आपको पैसे भी दूँग लेकिन शर्थ है शर्थ क्या है कि जो सौर उर्जा से जो बिजली बनाने का जो पूरा प्लान प्रधान मंतरी मोदी ने तैयार किया है कि गरीब अपने चटों के उपर अपने घरों के उपर अपने खेतों में क्योंकि वो राजस्थान हो या फिर उत्राखंड हो लोग पास जमीन है खाली जगय है और वहाँ पे धूब भी है तो वो ये कह रहे है कि फ्री तो होगा लेकिन एक योजना एक पद्धती के मताबिक होगा आपको इसमें देश के लिए भी कुछ करना होगा आप सोलर पावर का जो सिस्टम है जो सरकार बहुत ही कम दर पे दे रही है उसको आप लगाए जितना अस्तमाल करना हो अस्तमाल करें वो तो जिरो होई गया और अगर ज़्यादा प्रड्यूस कर रहे हैं तो आप सरकार को बेजदे पैसे भी कमाएगे दूसरी तरफ विपक्च है जो कहरा ये फ्री कर देंगे वो फ्री कर देंगे वो फ्री कर देंगे और देश की एकॉनमी का भट्टा बठा देंगे ये फर्क होता है देश को आगे ले जाने वाले लीडर्स में और देश को पीछे ले जाने वाले लीजर्स तो यहाँ पर मोदी की गारंटी जो है वो काफी भारी पड़ रही है और उसकी गारंटी का तोड़ विपाक्ष के पास नहीं देखें विपाक्ष के पाच हो भी नहीं सकता क्योंकि पूरी पार्टिओं को देख लीजए एक नजर दवड़ा ये जो इंडी ऐलायंस का पाटनर है और जो इंडी ऐलायंस का पार्टनर होने का दावा करता है ये तो आपस में ही उल्जे हुए हैं मोदी से मुकाबला क्या क टीम्सी के नेता कह रहा है कि पस्चिम बंगाल में तरिनमुल कॉंग्रेस का मतलब इंडी एलाइंस हैं मतलब कौंग्रेस नहीं है वामपंथि पाटि नहीं है बलकि जो पूरे देस के अंदर अलग अलग छित्रों में रिजेल पाटियां हैं उसका सपोर्ट हमारे पास है ये कॉंग्रेश तो बेवज़ा के इसमें हस्तचेप करने में लगी हुई है, मतलब आपस में अब जगडा इस बात का है कि INDIA का पार्ट कौन है और कौन नहीं है, और नहीं भी है, वो भी ये कह रहा है कि अभी चुनाव से पहले ये डिसाइड मत करो, ये गठवंधन का हिस् दूसरी तरह अगर देखा जाए, तो पिये मोदी का चुनावती, उनके लिए चुनावती बनने के लिए आपके पास एक बेहतर विकल्प होना चाहिए, लीडर्शिप तो है नहीं, हर रिजनल पार्टी के अपने निता जो हैं, उसको अपने च्छतर के अलावा बाहर कोई पहचानता तक नहीं है ठीक से, उद्धव ठाकरे बिहार में जाकर क्या करेंगे, शरत पबार बिहार में जाकर क्या करेंगे, ममता बनर्जी अगर बंगाल से बाहर निकले, तो वहाँ पर उनकी सभा में भीर जुटाने के लिए पैसे खर्च करने पड़ेगे, कोई भी एक नेशनल लीडर है ही नहीं, स्टार परचारकों की सूची कॉंग्रेस उत्तर परदेश के लिए जारी करती है, चालिस स्टार परचारक हैं, जिसमें से कॉंग्रेस को उत्तर परदेश के पांच बड़े नेता नहीं मिलते हैं, मजबूरी में वो करनाटक के सीम, तेलंगना क सीम हिमाचल परदेश के सीम राहूल प्रियंग का सुनिया मलिकार जुन खड़के ये सारे के सारे जो नेता है जिसको उत्तर परदेश में सही तरीके से गांधी परिवार के लोगों को चोड़ दो तो पहचानता नहीं है और वो स्टार परचारक बने हैं उत्तर परदेश के लिए तो पीम मोदी के सामने चुनोती बनना इतना असाल नहीं है यह आपस में लड़ेंगे भीडेंगे और पीम मोदी के लिए एक बेहतर रास्ता तैयार करके जाएंगे डॉक्टर साब पीम मोदी का विपकल्प विपक्ष ठेपास नहीं है क्योंकि वो जिस तरह की विक्तित उनका है तो उन्होंने पहले ही चुनावों यह चुनाप्रचार के दौरान ही बढ़त बना लिए देखें बढ़त बनने के कारण और भी है राजीब जो बात कह रहे हैं उसको में थोड़ा सा और आगे बढ़ाता हूं ममता भरणजी अकलेस यादव तेजस्व यादव अर्बिंद केजरिवाल उद्दव ठाकरे या डीम के यह तमाम लोग जो तथा कतित इंडी गड़बंदन में हैं जो उनकी तैयारी दिख रही हैं जिस तरीके से लैक लस्टर एप्रोच के साथ वो लोकसभा का चुनाव वो हेड-on ले रहे हैं उससे दो संकीत पहला ये कि ये लोग अपने resources को बचा रहे हैं अभी देखिए दूसरे phase का nomination शुरू हो गया कहीं आपने Congress Party का प्रचार देखा कोई audio, video, social media पे कोई campaign launch हुआ, इंडिया का नहीं हुआ आपने अख्लेस आदब का देखा, तेजसु आदब का देखा, ममता का देखा, नहीं, क्यूँ, they all know deep down कि मोदी को हराना नमुम्किन है, तो क्या करेंगे? ये regional parties इस चुनाओ को अपने जो assembly के elections होंगे, उसकी तैयारी के नजरिये से वो इस चुनाओ में जा रहे हैं, कि कुछ ऐसा करते हैं कि जो हमें फाइदा देगा assembly election में, तेजस्य आदव को बनना है मुक्य मंतरी, प्रदान मंतरी कौन बन रहा है उसके agenda में नहीं है, अकलेस आदव यूपी में वापस आना चाह रहे हैं, प्रदान मंतरी और देश में किसकी सरकार बनेंगे, not in their agenda, ये सारे लोग, तो ऐसे में क्या होगा? जब आपको मालूम है कि हम चुनाओं नहीं जीतेंगे, हम मोदी से टकर नहीं ले सकते हैं, तो पहला काम आप क्या करेंगे? कि जो कुछ भी resources है, वो resources को आप बचा के रखेंगे, ताकि आप अपना जो original आपका जो battle होगा, जब assembly election होगा, तो उस resources को हम उसमें इस्तमाल करे और इसलिए कई सारे पार्टियों से ये खबर आ रही है कि जो political parties है, वो tickets को बेच रहे हैं, क्यों बेच रहे हैं? ऐसा नहीं कि पैसे की कमी है, कोई pocket भरने के लिए, ये तैयारी है assembly elections के, तो इसका मतलब तो बिलकुल ही साफ है, कि Congress जो है, लोगों ने Congress को आगे बढ़ा द अंग्रेज जमाने का जिलर, आधा इधर, आधा उधर, बाकी सब मेरे साथ, तो राहुल गांदी के पीछे कोई नहीं है, क्योंकि ये जो इंडिकट मंदल में ज्यादा तर जो बड़ी party है, वो अपने assembly elections की तैयारी में जुट गए हैं, और ये जो लोकसभा का चुना हो र हटाने की ना उनके पास कूवत है, ना हैसियत है, तो इसलिए ये पूरा का पूरा जो इंडि गड़बंदन का तथाकतित, ये जो प्रचार प्रसार का जो सिस्टम है, वो जिरो बटा सन्नाटा चल रहा है, तो यहां पर मोदी के मुकाबले कोई नहीं, और कॉंग्रेस जो और जो सबसे बड़े नेता हैं, अब तक इस बात को लेकर कन्फ्यूजड हैं कि राय बरेली और अमेठी से चुनाब कौन लड़ेगा, अगर आप रिपोर्ट्स देखिए, मीडिया में इस बात की चर्चा है, भारते जनता पार्टी से सवाल ले उटा रही है, इस बात की से आपने परतियासी घोषित कर दिया, ये सवाल गांधी नहरु परिवार के उपर है, ये उत्तर परदेश जैसे राज्य में, भले ही आप सत्रह सीटों पर चुनाब लड़ रहे हो, लेकिन यहां से एक अवधारना क्रियेट होता है, चुनाब कर नतीजों के लिए, और व दूसरी तरह वाइनार से नोमिनिसन की तैयारी कर रहे हैं, तो जिस पार्टी के सबसे बड़े नेता, स्टार तो नहीं है, लेकिन कहा तो स्टार ही जाता है, और वो नेता जब अपने चुनाब छेतर को लेकर इतना कन्फ्यूज हैं, तो ये दूसरे जगह परचार करने ज सिप को लेकर, इन नेताओं के अपने रवयों को लेकर, इंटरनल फाइट ऐसा चल रहा है, ये परचार लॉंज क्या करेंगी, परचार करने से पहले ही सरिंडर करने की स्थिते में पहुँच चुके हैं, तो यहाँ पर आप दोनों का सर्टिक विशलेशन जो किया है, उसक आपसी जगड़े और नेताओं के बागी तेवरों से नहीं उभर पा रहा है, यानि इंडी गडबंदन अभी तक चुनावी मूड में नहीं आ पाया है, जबकि बीजेपी हर मोर्चे पर पूरी ताकत के साथ जंडे गारती दिख रही है, और इंडी गडबंदन पूरी तर जरूर करें, नमस्कार